नवरात्रि में मां की पूजा के लिए जलाएं ये खास दीपक। कपूर की खुशबू से दूर हो जाएगी घर की सारी निगेटिविटी। नमस्कार, मैं हूं Dr.sripati tripathi. हिंदू धर्म के पवित्र त्योहार शारदीय नवरात्र की ये दिन हर माँ के दुर्गा के भक्त के लिए खास होते हैं। हर भक्त इन दिनों माँ के नौ स्वरूपों की विशेष आराधना करता है। इसी विशेष आराधना के लिए हम इस वीडियो के माध्यम से आपको स्पेशल घी की बाती बनाने की विधि बताने वाले हैं। ये बाजार में मिलने वाली मिलावटी घी बाती से कई मायनों में अलग है। एक तो आप इसे खुद शुद्ध देसी घी से तैयार करेंगे, दूसरा इसके प्रज्वलित होते ही घर में चारों तरफ कपूर की खुशबू फैल जाएगी। कपूर की खुशबू सिर्फ घर की सारी निगेटिविटी को दूर कर घर में एक पॉजिटिव और फ्रेश माहौल बनाने का काम करती है। आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि इस नवरात्रि माँ के पूजन के लिए स्पेशल दिया बाती कैसे बनाते हैं। बनाने के लिए इन चीज़ों की होगी बहुत ही ज़रूरत। माता रानी की पूजा के लिए स्पेशल घी बाती बनाने के लिए आपको घर पर रखी कुछ सामग्री की ज़रूरत होगी। इसके लिए आप लगभग एक कप गाय का शुद्ध देसी घी ले लें। इसके अलावा सात से आठ कपूर की टिकिया और लगभग पच्चीस से तीस रुई की बनी बनाई बत्तियां ले लें। बस इतनी सी सब चीज़ों से आपकी कपूर वाली बाती बनकर तैयार हो जाएगी। जानिए बनाने की सरल क्या है विधि। इस स्पेशल घी कपूर बाती को बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक पैन में देसी घी को कुछ गर्म कर लेना है। ध्यान रहे कि इसे धीमी आंच पर ही हल्का गर्म करें, इसे पकाना नहीं है। जब ये पिघल जाए तो गैस से उतार ले। अब कुछ देर के लिए इसे ठंडा होने दें। जैसे ही ये हल्का गुनगुना हो तब इसमें अपने कपूर की जो टिकिया है उसको अच्छे से पीस कर मिला दें। ध्यान रखें इसमें गुठलियां न रहें। अब आप एक आइस ट्रे में रुई की गोल गोल बाती लगाकर सेट बना लें। आपको बता दें कि ट्रे के हर एक खांचे में रुई की एक बाती लगा लें। बाती इस तरह लगानी है कि उसका सिरा ऊपर की तरफ रहे। धीरे धीरे सभी खांचों से बाती सेट होने के बाद बारी बारी आती है इसमें घी लगाने की। इसके लिए आप किसी चम्मच की मदद से इन खांचों में बाती के साथ घी भरते जाएं। जब सभी खांचे फिल हो जाएं तब इन्हें फ्रीजर में लगभग आधे घंटे से एक घंटे के लिए छोड़ दें। कुछ देर बाद ये सख्त हो जाएंगी। अब आप उन्हें एक एक करके बाहर खींचिए और बाहर उसे निकाल सकते हैं। आपके लिए यह बत्ती जो है वह तैयार है। आपकी नवरात्रि स्पेशल घी कपूर बाती। जब भी माँ दुर्गा की आराधना करने जाए तब एक कपूर बाती को दिए में रखकर प्रज्वलित करें। कुछ ही देर में आपका घर कपूर की भीनी भीनी महक से गमक उठेगा, महक उठेगा और घर जो है नकारात्मक शक्तियों से बचता रहेगा। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। नमस्कार।